नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel to be vet में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पशुओं की जो डिवॉर्मिंग है, सबसे शानदार कौन सा डिवॉर्मर है। बहुत से भाइयों के मैसेज आ रहे थे भाई आइवरमेक्टिन का उपयोग कर लिया, लिवामिसोल का उपयोग कर लिया, मोरेंटल का उपयोग कर लिया, पर जो रिजल्ट है वो नहीं मिल पा रहे हैं। और ख़ासकर मेरे बहुत से भाइयों के ऐसे मैसेज आ रहे हैं जो भी sheepgoat का जो रीरिंग करते हैं, जो भेड़ बकरी पालते हैं भी, उनमें समस्या आ रही है कि भी नाक से जो है काफ़ी जो सांस लेने में समस्या है या तरल पदार्थ बह रहा है नाक से, तो sheepgoat के लिए कौन सा डिवॉर्मर है जिसका उपयोग किया जा सकता है। तो मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो आप हमारी स्क्रीन पे देख पा रहे हो closantel zycloz नाम से जो हमारे पास है, ये ओरल में है। इसके अलावा आप बोलस फॉर्म में भी आता है, छः ग्राम की बोलस है, उसमें भी आता है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे इस्तेमाल करना है मैं वो भी आपको इस वीडियो में बताऊंगा, और कहाँ इस्तेमाल नहीं करना है मैं आपको वो भी इस वीडियो में बताऊंगा। जो ये क्लोसेंटल है, ये एक तो वाइड स्पेक्ट्रम है। ये जो इंटरनल पैरासाइट्स जो हैं, इंटरनल जो पैरासाइट है, जो आंतरिक परजीवी हैं, चाहे उसमें फ्लूक्स हों, चाहे आपके जीआई निमेटोड्स हों, उन पे काम करता है। ब्लड ब्लड स्किंग निमेटोड्स हैं, उन पे काम करता है। सीप के नेजल बोट्स हैं, सीप किड हैं, उन पे काम करेगा ये। इसके अलावा जो बाह्य परजीवी हैं, बाह्य जो परजीवी हैं जैसे कि टिक्स लगे हुए हैं, माइट्स हैं, चिचड़ चिचड़ी हैं या फिर मेंज हैं, तो इन सब चीज़ों पे ये काम करेगा। ठीक है, इंटरनल पैरासाइट हों चाहे एक्सटर्नल पैरासाइट हों, बाह्य परजीवी हैं या फिर आंतरिक परजीवी हैं, दोनों पे ये काम करेगा। दूसरी बात मैं बता दूं, जो भाई sheepgoat की रियरिंग करते हैं उनके लिए तो एक ये वरदान की तरह है, ये जो क्लोसेंटल साल्ट है ये एक वरदान की तरह है। और इसके साथ साथ कुछ भाइयों के मैसेज आते हैं भी हमने आइवरमेक्टिन दे दिया, उसका उपयोग, उसका रिजल्ट है वो नहीं आ पा रहा है, या आइवरमेक्टिन के अलावा भी हमने लिवामिसोल का उपयोग कर लिया, मोरेंटल का उपयोग कर लिया, उनके रिजल्ट नहीं आ पा रहे हैं। तो आप इस साल्ट का आप उपयोग कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं। गाय, भेड़, भैंस, बकरी, इन चारों में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो sheepgoat के जो केस है जिनमें भी उनके सांस लेने में दिक्कत है, नाक से जब सांस अच्छे से नहीं लिया जा रहा है, अभी वो बार बार जो उनका सांस लेने में दिक्कत है, नाक से या एक पदार्थ बह रहा है बार बार, गाढ़ा जो तरल पदार्थ है वो बह रहा है, या उनके सांस लेने में दिक्कत है, तो इस चीज़ में तो इसके बहुत ही शानदार रिजल्ट हैं। अब मैं आपको बता दूं इसकी भी डोज के बारे में बता दूं मैं आपको, जो जनरल इसकी डोज है वो 10 से 15 M G पर K G body weight के हिसाब से है। जैसे कि मैं बात करूं, हमारे पास देखिए आप देख सकते हैं फैसियोला स्पीसीज या एक्टोपैरासाइट्स के लिए आपको इस्तेमाल करना है, जो हमारे पास ओरल में है, एक M L पर टेन के जी बॉडी वेट। ठीक है, एक एम एल पर टेन के जी बॉडी वेट, मतलब ये लगा लो भी अगर आपके पास तीन सौ किलो की कोई भैंस है तो आप इसका तीस एम एल का उपयोग कर सकते हैं। जो आपका मतलब लार्ज पशु पूरा जो बड़ा पशु हो आप उसमें इसमें तीस का तीस एम एल का उपयोग कर सकते हैं। जो छोटी sheepgoat हैं उनमें आप देख लिया, अगर आपके पास चालीस किलो की है तो आप चार एम एल दीजिए, पचास किलो की है तो आप पाँच एम एल दीजिए। इस हिसाब से आप इसका उपयोग कर सकते हैं दस से पंद्रह एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से। अब मैं बात करूं कि हमारे पास बोलस है, अगर छः ग्राम की, छः ग्राम की बोलस है, उसका उपयोग कैसे करना है, तो जो छः ग्राम की बोलस है वो आपके लिए चार सौ से साढ़े चार सौ किलो का जो आपका जानवर है उसके लिए आप सफिशियंट है। तो आप उसी हिसाब से इस्तेमाल करें। भाई सौ किलो का अगर आपका जानवर आप डेढ़ ग्राम, दो सौ किलो का तो तीन ग्राम, तीन सौ किलो का तो तकरीबन तकरीबन चार से साढ़े चार ग्राम। और अगर आपका छः पाँच चार सौ से पाँच सौ किलो का आप तो छः के छः जो छः ग्राम की बोलस आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। जो इस डिवॉर्मर के रिजल्ट हैं वो बहुत ही शानदार हैं। जो आइवरमेक्टिन से रेजिस्टेंस हैं या फिर मोरेंटल से रेजिस्टेंस है, लिवामिसोल से रेजिस्टेंस है, तो उनमें आप इसका उपयोग करके देखें, इसके जो रिजल्ट हैं वो बहुत ही शानदार हैं। फिर दूसरी भाइयों की बात आती है भाई प्रेग्नेंट, प्रेग्नेंट में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको ध्यान ये देना है कि आप ज़्यादा अमाउंट में इसका इस्तेमाल ना करें, दस से पंद्रह एम जी पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से ही इसका इस्तेमाल करें। और जो भाई sheepgoat की रीयरिंग करते हैं वो तो इससे आप जो है आपके जो एनिमल हैं उनकी डिवॉर्मिंग ज़रूर से ज़रूर करवाएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।